भारत NCAP का पहला क्रेस्ट टेस्ट हुआ जिसमें TATA ने बाजी मार लिए जहां भारत New Car Assessment Program यानि भारत NCAP ने 20 दिसंबर को पहले क्रेस्ट टेस्ट के नतीजे घोशित कर दिये है इसमें TATA Harrier और Safari दोनों को 5 Star Rating मिली है भारती एजिंसी 15 दिसंबर से दोनों कारों का क्रेस्ट टेस्ट कर रही थी Harrier और Safari दोनों ने Adult Occupant Protection यानि AOP के लिए 32 में से 30.08 पॉइंट्स हासल किये है वही Child Occupant Protection यानि COP के लिए 49 में से 44.54 पॉइंट्स हासल किये है जबकि SUV ने Side Movable Defirmable Barrier Test में पूरी तरह से स्कोर किया वहीं Front Offset Defirmable Barrier Test में Chest Area की Safety के लिए कम स्कोर हासल किया कमाल की बात यह है कि अब भारती परिस्तितियों के अनुसार तैर नॉम्स पर Crest Test किये जाएंगे और उन्हें Safety Rating दी जाएगी यानि अब Crest Test भारती होंगे इस Test में कारों को 0 से 5 Star तक की Rating दी जाएगी 0 Star का मतलब Unsafe होगा और 5 Star का मतलब गाड़ी पूरी तरह से Safe मानी जाएगी अब तक Automakers कंपनियों ने कारों के करीब 3 दरजन से ज्यादा मॉडल्स को टेस्ट के लिए रेजिस्टर करा लिया है Crest Test के पहले बेज में Tata Motors, Maruti Suzuki, Hyundai और Mahindra और Mahindra जैसी कंपनियों ने भाग लिया है इसमें Tata Motors अपने Models को रेजिस्टर कराने वाली पहली कंपनी है दूसरी और Renault, Skoda और Volkswagen जैसी European कंपनियों ने अभी तक अपनी कारों का रेजिस्टरेशन कराने करने नहीं लिया है अब आपको बताते हैं Crest Test किया कैसे जाएगा टेस्ट के लिए इनसान जैसे चार से पांच डमी को कार में बैठा दिये जाएगा बैक सीट पर बच्चे की डमी होगी जो चाइल्ड आईएसो फिक्स एंकर सीट पर फिक्स की जाती है गाड़ी को फिक्स डिस्पीट पर ओफसेट डिफर्मेबल बैरियर यानि किसी हार्ड अबजेक्ट से टकरा कर देखा जाएगा कि गाड़ी और डमी को कितना नुपसान पहुचा है ये तीन तरीकों से किया जाता है जैसे फ्रेंटल इंपक्ट टेस्ट में कार को 64 किलोमीटर प्रतिघंटी की रफतार से बैरियर से टकराया जाता है साइड इंपक्ट टेस्ट के लिए गाड़ी को 50 किलोमीटर प्रतिघंटी की रफतार से बैरियर से टकराया जाता है pole side impact टेस्ट में कार को fixed speed पर pole से तकरा कर देखा जाता है पहले दो टेस्ट में कार के तीन star rating हसिल करने के बाद ही तीसरा टेस्ट किया जाता है टेस्ट में देखा जाता है कि impact के बाद dummy कितनी damage हुई airbags और safety features ने काम किया या नहीं इन सभी के अधार पर रेटिंग दी जाती है अब आप सोच रहे होंगे इससे हमें क्या फाइदा तो आपको बता दें इससे ग्राहकों को बहतर सेफटी वाली कार चुदने का ओप्शन मिलेगा साथ ही देश में सुरक्षित कार बनाने के लिए कंपनियों में कंपिटिशन बढ़ेगा और तो और इन कार कंपनियों को टेस्टिंग के लिए अपनी कार विदेश में नहीं भेजनी पड़ेगी ये सब जानकारी आपको भारत NCAP की वेबसाइट पर दिखेगी लेकिन ये तब ही दिखेगी जब केंदर के दुआरा बनाई गई मॉनिटरिंग कमेटी भारत NCAP की टेस्टिंग का अनलिसिस कर उसे मन्सूरी देगी इसके बाद ही भारत NCAP अपनी वेबसाइट पर स्टार रेटिंग और टेस्ट रिजल्स शो करेगी कर दो कर दो कर दो